Hello and assalamu alaikum. Welcome once again to my YouTube channel. आज जैसा कि आप लोगों ने कैप्शन देख ही लिया होगा, आज हम बात करने वाले हैं Germany की हेल्थ इंश्योरेंस के हवाले से कि कौन सी हेल्थ इंश्योरेंस जो है वो लेना मुनासिब है, किस में हम पैसे बचा सकते हैं और किस में हम पैसे गंवा सकते हैं। तो आज की वीडियो उन लोगों के लिए है जो कंफ्यूज हो रहते हैं कि उनके लिए private इंश्योरेंस बेहतर है या फिर पब्लिक इंश्योरेंस। तो आज मैं आप लोगों के साथ एक बार फिर से अपनी स्क्रीन को शेयर करूंगा और आप लोगों को बताऊंगा कि क्या-क्या उसमें डिफरेंसेस हैं और किस तरह से आप अपने माइंड में क्लैरिटी लेके आ सकते हैं कि आया कि आपको पब्लिक इंश्योरेंस लेनी है या फिर private इंश्योरेंस। वीडियो के स्टार्ट से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि वो लोग भी इस चीज़ से फ़ायदा उठा सकें। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। पब्लिक इंश्योरेंस और private इंश्योरेंस में मेजर फ़र्क क्या है? तो सबसे पहले मैं आपको ये वाज़ेह कर दूं कि पब्लिक इंश्योरेंस हो या private इंश्योरेंस हो, आपके मंथली पैसे आपके अकाउंट से ऑटोमेटिकली डिडक्ट हो जाते हैं। लेकिन फ़र्क यह है कि जो आपकी पब्लिक इंश्योरेंस है इसमें आपको कोई भी पैसे डॉक्टर को नहीं देने, किसी हॉस्पिटल में नहीं देने या क्लिनिक में नहीं देने। private इंश्योरेंस में आपको खुद पैसे देने हैं, वो आपका जो इंश्योरेंस नंबर है वो उस बिल पे पेस्ट कर देते हैं और वो बिल फिर आप सेंड करते हैं अपनी इंश्योरेंस कंपनी को, then they will return to your account. तो इसमें आपको ये धचका ज़रूर लग सकता है, अगर आपके पैसे ज़्यादा लग जाते हैं तो आपको on the time on the spot आपको पैसे अरेंज करने पड़ेंगे। खैर, वीडियो का आगाज़ करते हैं। हमारे पास पब्लिक इंश्योरेंस में जो मोस्ट फेमस कह लें या जो ज़्यादातर लोग यहाँ पे इंश्योरेंस लेते हैं वो है AOK का, यानी कि Allgemeine Ortskrankenkasse। इसकी कॉस्ट है मंथली जो है वो आप approximately 100 to 120 euros per month है। अगर आप 23 to 28, 30, 30 years तक अगर आपकी एज है तो आप ये इंश्योरेंस ले सकते हैं। वैसे तो इसके बाद भी ले सकते हैं, लेकिन इसके बाद पैसे हो जाते हैं डबल। पब्लिक इंश्योरेंस में दूसरा ऑप्शन है आप लोगों के पास टीके का, और टीके भी सेम सर्विस प्रोवाइड करता है और इनकी फ़ीस भी फॉर स्टूडेंट्स मैं अभी आपको बता रहा हूँ जितनी भी uh, जो कॉस्ट है इंश्योरेंस की, तो मैं स्टूडेंट के हवाले से आपको बता रहा हूँ, इनकी कॉस्ट भी अराउंड 120 यूरोस तक ही है। ये भी पब्लिक इंश्योरेंस है जैसा कि आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो AOK, टीके और एक और है बार्मर। तो बार्मर भी जो है वो पब्लिक इंश्योरेंस है। ये तीन इंश्योरेंस मैंने आपको बताई हैं जो अक्सर लोग यहाँ पे परचेज करते हैं। मैं आपको फिर बताता चलूँ कि ये जो अभी मैंने आपको कॉस्ट बताई है 120 यूरोस, ये अंडर थर्टी ईयर्स है, यानी कि अगर आप इस पर देख सकते हैं कि 30 साल तक की उम्र अगर आपकी है तो फिर आपके ये चार्जेस हैं, अदरवाइज इसके चार्जेस हो जाते हैं डबल ऑलमोस्ट। लेकिन रखने वालों का फ़ायदा क्या है वो मैं अभी आगे जाके आपको बताऊंगा। खैर, अब चलते हैं प्राइवेट इंश्योरेंस की तरफ। प्राइवेट इंश्योरेंस का जो प्लान है वो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, ये मैंने खोला है माविस्ता का पोर्टल, और माविस्ता में ये आपको जो सर्विसेज दे रहे हैं वो अभी आ जाएंगी। जी, ये रही सर्विसेज। लिमिटेड सर्विसेज होती हैं, लेकिन जो बेसिक आप लोगों की नीड्स हैं, जिस तरह ओपीडी में अगर हम जाते हैं, फीवर है, कफ है, नॉर्मल इंजरी है, वो आप आराम से इधर कवर कर सकते हैं। और भी बहुत सारी फैसिलिटे फैसिलिटेशन जो है जो आपको फैसिलिटेट करते हैं ये इंश्योरेंस। तो ये सारे पैकेजेस हैं और इसके प्राइस जो है वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं कि नीचे अभी आ रहे होंगे। ये तो कवरेज दी हुई है, जितनी भी आपको नज़र आ रही है कवरेज है, यानी कि पब्लिक इंश्योरेंस में ऐसी कोई लिमिट नहीं है कि अगर आपकी सर्जरी जो है वो फॉर एग्जांपल फाइव लाख की है, ठीक है, तो यहाँ पे आपको एक एक लाख चालीस मिल रहे हैं, तो इस तरह कुछ नहीं है लिमिटेशन। नीचे आ जाते हैं हम कॉस्ट की तरफ। जैसा कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पे भी ईयर्स लिखे हुए हैं कि आप कितने साल तक की ये लेना चाहते हैं, 18 से 29 साल के हैं, 30 से 40 साल के हैं, उसके प्राइस यहाँ पे दिए हुए हैं। तो यहाँ पे आप अपना पैकेज अपना खुद सेलेक्ट कर सकते हैं। इसी तरह प्राइवेट इंश्योरेंस में एक और है हमारे पास केयर कॉन्सेप्ट। केयर कॉन्सेप्ट भी सेम इसी की तरह है जिस तरह माविस्ता है कि आपने पहले खुद पे करने हैं और फिर उसके बाद वो बिल आपने पोस्ट कर देना है या फिर इसको स्कैन करके आपने सेंड कर देना है अपने इंश्योरेंस कंपनी को। Then they will return you within 15 days. Sometime if the amount is huge like uh, more than 1000 euros or 1500 euros, uh, तो फिर डेफिनेटली उसमें कुछ टाइम लग सकता है आपको। तो जैसे कि आप लोग इसमें भी देख रहे हैं कि 12 से उनतीस साल की उम्र तक की जो है वो 69 यूरोस पर मंथ है, और इसके अलावा स्टूडेंट्स के लिए ये 30 से 34 साल की उम्र वालों के लिए पचानवे यूरो है तकरीबन। तो ये जो है पैकेजेस आप इसमें सेलेक्ट कर सकते हैं। जो लोग जॉब सीकर वीज़ा पे आ रहे हैं, मैं उनसे तो यही कहूँगा कि जब तक आपकी जॉब सीकिंग चल रही है तब तक आप जो है वो प्राइवेट इंश्योरेंस ले लें। Once your job Once you will get your job, so definitely you can change it into public insurance. Definitely public insurance के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। आई विल नॉट रिकमेंड कि आप जो है वो प्राइवेट इंश्योरेंस की तरफ ही जाएं, क्योंकि पब्लिक इंश्योरेंस की सबसे अच्छी बात यह है कि आपको इसमें जो इंश्योरेंस दी जा रही है, and for example after some time your spouse will come to your side and this insurance will also include your partner, तो आपको कोई एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं देने। इनफैक्ट कि अगर आपका बेबी भी यहाँ पे हो जाता है तो वो भी इस इंश्योरेंस में कवर्ड होगा। यानी कि फॉर एग्जांपल आपकी इंश्योरेंस जो है वो अभी है 200 यूरोस, आपकी वाइफ आती है तो आपको जो है, या आपके हस्बैंड आते हैं तो आपको कुछ एक्स्ट्रा देने की ज़रूरत नहीं है, इसी में ही उनकी कवरेज हो जाएगी। तो ये सारा आपको बेनिफिट सिर्फ और सिर्फ पब्लिक इंश्योरेंस में मिलते हैं और इसमें किसी भी चीज़ के एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं लिए जाते अनटिल अनलेस के जो ब्यूटी यानी कि कॉस्मेटिक्स में वो आ जाता है, डेंटल्स उसमें कवर्ड नहीं है। हाँ, बेसिक ज़रूर कवर्ड है उसमें कि फॉर एग्जांपल आपको जो है बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है या फिर आपका जो है वो डेंटिस्ट का बहुत ज़्यादा मेजर प्रॉब्लम है तो सही है। लेकिन अगर आप कहते हैं कि भाई मुझे दांत जो है वो दूसरा लगवाना है तो definitely it's will not gonna be cover because it's type of beauty. तो ये सारी चीज़ें हैं जो इस पर इंक्लूड नहीं होती। बेस्ट थिंग इज़ कि अगर आप पूरा साल इस इंश्योरेंस को इस्तेमाल नहीं करते so you will get some amount from this insurance companies and they will return you something. तो जनाब उम्मीद करते हैं कि आपके सारे पॉइंट्स इसमें क्लियर हो चुके होंगे कि आपने Germany आने के बाद कौन सी इंश्योरेंस लेनी है, प्राइवेट इंश्योरेंस या पब्लिक इंश्योरेंस। मैं किसी इंश्योरेंस को सपोर्ट नहीं करता, पर अगर आपने शॉर्ट टर्म देखना है तो आई विल रिकमेंड कि आप प्राइवेट की तरफ चले जाएं, और अगर आपने लॉन्ग टर्म देखना है, पैसों का प्रॉब्लम नहीं है, तो आई विल रिकमेंड कि आप जो है वो पब्लिक इंश्योरेंस की तरफ जाएं, because if you want to settle in Germany so public insurance will definitely help you out. तो उम्मीद करता हूँ कि सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Germany आने के बाद कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो आपको पहले करनी है और Germany पहुंचने के बाद वो कौन से 5 स्टेप्स हैं जो आपने फॉलो करने हैं। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा अगर पसंद आई हो। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन अपना ख्याल रखिएगा। टेक केयर। अल्लाह हाफिज़। Bye bye.